तो आज हम लोग देखने वाले एक चिकन फार्म की स्टोरी, जहाँ पे हम लोग एक लेडी को देखते हैं जो कि चिकन को मारने का काम करती है, मतलब उन्हें बेचने का, मार के बेचने का। तभी हम लोग देखते हैं कि वो थोड़े दिनों बाद एक ऐसी मशीन लेके आ जाती है जो चिकन का पाए बनाती है और इस चीज़ से सारी मुर्गियाँ बहुत ज़्यादा डर जाती है और बहुत ज़्यादा भागने की ट्राई करती है। तभी वहाँ पे एक जिंजर नाम की मुर्गी सभी को एक बताती है कि हम लोग यहाँ से भाग सकते हैं और हम अपनी बाहर की दुनिया में सर्वाइव कर सकते हैं। तो सारी मुर्गियाँ उसकी बात मान के, वो लोग उसकी बात मानने के बाद एक प्लेन बनाते हैं और वहाँ से बैठ के भाग जाते हैं। उनके पीछे वो लेडी भी आती है पर जिंजर उन्हें वहीं पे रोक देती है और ये न्यूज़ हम लोग अखबार में भी देखते हैं। और इस चीज़ की वजह से जिंजर और उसकी पूरी फैमिली एक नई जगह पे, एक नए टाकू पे आके बस जाती है। ये स्टोरी रॉकी उसके होने वाले बच्चे को सुना रहा होता है जो कि अंडे में होता है। अब ये दोनों ऐसे ही बातें कर रहे होते हैं, तभी जिंजर बताती है कि ये समय नहीं है अपने बच्चे को हमारी पुरानी ज़िंदगी के बारे में बताने का। तो रॉकी बताए ये सब कोई ज़रूरी नहीं है, हम अपने बच्चे को कभी भी अपने बारे में बता सकते हैं। और रॉकी जिंजर के कहने पे वहाँ से वो पोस्टर भी हटा देता है जिससे कि उनके बच्चों को ये पता ना चले। तभी हम लोग देखते हैं कि अंडे में कुछ हरकत स्टार्ट हो जाती है जिससे कि दोनों एकदम से शॉक हो जाते हैं, क्योंकि भाई ब-, बच्चा अब अंडे से बाहर आने के लिए तैयार था, इसलिए यहाँ पे हरकत उसका एक छोटा सा पैर भी बाहर आता दिखता है। तभी हम लोग देखते हैं कि अंडा वहाँ से भागने लग जाता है एक पैर पे। रॉकी उसे पकड़ने की ट्राई करता है पर वो उस अंडे को पकड़ नहीं पाता और अंडा जाके एक टोकरी में गिर जाता है, जिसकी वजह से वो टोकरी चलने लग जाती है और वो टोकरी से अंडा गिरते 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 जूस वाले वाले के पास पहुंच जाता है। पर उसके पैरों से टक्कर लगने की वजह से वो अंडा पत्थरों के बीच में गिरता है, पर सबको लगता है कि अंडा फूट गया, पर ऐसा नहीं होता। वो एक घोंसले में सेव होता है और वहाँ पे एक प्यारा सा चिकन एग से बाहर निकलता है, जिसकी वजह से वो लोग उसका नाम चिली रख देते हैं। शायद अभी मेरे को इसका नाम याद नहीं आ रहा, पर हम लोग इसे चिली ही कहेंगे। तो वो बच्चा बहुत क्यूट होता है, इसकी वजह से सभी लोग वहाँ पे बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं कि उनके परिवार में एक नया मेंबर आया है। अब चिली भी बहुत ज़्यादा अपनी फैमिली की तरह बदमाश था, क्योंकि भाई धीरे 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 करता करता चिली बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया था। वो ऐसे ही बदमाशी करता जा रहा था। एक दिन दो चूहे उसके उसके टाकू पे आए होते हैं कुछ चीज़ें बेचने के लिए रॉकी को, पर रॉकी देखता है कि उसकी बच्ची जो कि चिली उस प्लेन पे मतलब नाव पे बैठ के वहाँ से भागने की ट्राई करती है, पर रॉकी उसे अपने साथ लेके आ जाता है। तो चिली एक पेड़ पे जाके बैठ जाती है और देखती है कि बाहर की दुनिया कितनी अच्छी है और कितनी शानदार है। तभी वो अपनी मॉम से जाके पूछने लगती है क्या हम लोग बाहर नहीं जा सकते। तभी उसको अपनी पुरानी लाइफ याद आने लगती है कि उन्होंने कैसे सर्वाइव किया था उस लाइफ में। तो वो उसे किसी न किसी तरीके से बात को टालने लगती है। तभी वहाँ पे रॉकी आ जाता है और रॉकी बताता है कि हमें बाहर की दुनिया में नहीं जाना चाहिए, बाहर की दुनिया ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ख़राब है। वो उन्हें एक मैजिक करके बताएगा। तभी वो एक कांच में कॉर्न रख के मैग्नीफाइड गिलास से पॉपकॉर्न बना देता है, जिसकी वजह से चिली को भी बहुत अच्छा लगता है और थोड़ी देर के लिए वो सब ये भूल जाते हैं। पर वहाँ पे एक झटका लगता है, जिसकी वजह से जैसे ही वो लोग टाकू के बाहर आके देखते तो वहाँ पे धीरे धीरे पेड़ कट रहे होते हैं, क्योंकि यहाँ पे अब रोड्स बनना स्टार्ट हो गई, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा डर जाते हैं रॉकी और ये। अब रात को ये सब देखने की वजह से वो लोग सुबह आके देखते हैं तो वहाँ पे एक गाड़ी जा रही होती है जिसमें एक चिकन बास्केट में बैठा बहुत ज़्यादा स्माइल कर रहा होता है। तभी रात को मीटिंग होती है और मीटिंग में ये बताती है कि हमें कैसे भी करके इंसानों से बचना होगा। अगर उन्हें पता चल गया कि हम लोग यहाँ पे रहते हैं तो वो हमारे इन घरों पे भी अटैक करेंगे और हम सेफ नहीं रह पाएंगे और पहले की तरह हमें कैसे ना कैसे भागना होगा। तभी लोग इन बातों से बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं कि वो हमें लड़ने को नहीं बोल रही है। तभी सब लोग एक जाल बनाते हैं और उससे पत्तों से कवर कर देते हैं। और जैसे ही रॉकी सुबह मुर्गी मतलब भांग लगाने जाता है तो जिंजर उसे रोक लेती है कि तुम्हें ऐसा नहीं करना, तो ये कुछ दिनों के लिए तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि अगर तुम ऐसा करोगे तो इंसानों को पता चल जाएगा। पर चिली यहाँ पे कहाँ रुकने वाली थी, वो बाहर आके उस ट्रक को देख लेती है जिसमें एक मुर्गा स्माइल कर रहा होता है और वो अपनी मॉम से पूछने चली जाती है कि मैंने तो बाहर एक ट्रक में मुर्गी को देखा जो कि बहुत ज़्यादा स्माइल करी थी, तो वो सब क्या है। चिली इस चीज़ में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट थी, पर उसकी माँ उसे रोक देती है और उसे बोलती है कि हमें इन चीज़ों के से दूर रहना चाहिए क्योंकि वो चीज़ें हमारे लिए नहीं बनी है। इस चीज़ से चिली बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती, नाराज़ हो जाती कि मेरी मॉम मुझे बाहर नहीं जाने दे रही, ना ही मेरे को बता रही है कि क्या हो रही है, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाती है और अपने घर में जाके बैठ जाती है। रॉकी और जिंजर भी इस चीज़ से बहुत ज़्यादा खुश नहीं होते कि उसकी बेटी बार बार बाहर जाने की बातें कर रही थी, पर वो लोग उसे कैसे भी समझाने का ट्राई करते हैं कि उसे बाहर नहीं जाना चाहिए। इस चीज़ से अब सभी लोग मान जाते हैं कि हमें चिली पे नज़र रखनी होगी, क्योंकि भाई चिली बाहर चली गई तो उस लेडी के हाथ में लग गई तो वो तो इसे मार देगी। अब तुम लोग काफ़ी टाइम से सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो चैनल को, फटाफट से सब्सक्राइब कर दो। Thank you so much.